हेलो दोस्तों, मैं न्यूट्रिश यूट्यूब चैनल पर आपको फिर से स्वागत है। तो दोस्तों, अगर आप फेसबुक यूज करते हैं और आप अपना फेसबुक का पासवर्ड भूल चुके हैं और आपको वो पासवर्ड फिर से recover करना है, वापस लाना है, पता करना है, तो इस वीडियो को देखकर आप अपने खोया हुआ फेसबुक पासवर्ड को फिर से दोबारा recover कर सकते हैं। अगर आपका पासवर्ड हैक हो चुका है, मतलब आपका फेसबुक अकाउंट हैक हो चुका है, तो आप इस ट्रिक का अप्लाई करके चेक कर सकते हैं, हो सके तो आपको वो भी वापस मिल जाए, ठीक है। लेकिन अगर आपने आपका अकाउंट हैक नहीं हुआ है, आप अपना पासवर्ड भूल चुके हैं, तो इस ट्रिक को फॉलो कीजिएगा, हंड्रेड और हंड्रेड परसेंट आपका जो है ये जो है आपका पासवर्ड आपको मिल जाएगा। तो जब भी आप अपने कंप्यूटर या फिर मोबाइल फ़ोन से फेसबुक को लॉगिन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस टाइप से आएगा। तो आप किसी भी एक ब्राउज़र का यूज़ कर लीजिएगा, गूगल क्रोम, फायरफॉक्स, ठीक है, ओपेरा, कोई भी एक ब्राउज़र ओपन कर लीजिएगा। तो अगर आप मोबाइल मोबाइल से करते हैं तो कुछ इस टाइप से आएगा, अगर आप कंप्यूटर से करते हैं तो आपको कंप्यूटर में भी कुछ इस टाइप से ही आएगा, ठीक है। तो आपको सिंपल सा नीचे स्क्रॉल करना है और आपको लॉगिन पेज में आना है, तो आपके सामने इस टाइप से लॉगिन पेज आ जाएगा। अब आप लॉगिन पेज में देख सकते हैं, इधर आपको ईमेल एड्रेस और फ़ोन नंबर, आपने जो ईमेल एड्रेस या फिर फ़ोन नंबर से अकाउंट बनाया था वो आपको डालना होता है, और पासवर्ड बॉक्स में आपने जो अकाउंट बनाते टाइम पासवर्ड क्रिएट किया था उसी पासवर्ड से आपको लॉगिन करना होता है। लेकिन आपने अपना पासवर्ड भूल चुके हैं, ठीक है। तो अभी आपको पासवर्ड recover करने के लिए फॉरगॉटन पासवर्ड नाम का एक आपको नीचे बटन देखने को मिलता है, आपको सिंपल साइज के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं इस जगह एक ऑप्शन आपको मिल रहा है फाइंड योर अकाउंट, ठीक है। तो इस जगह आपको वो ईमेल एड्रेस या फिर वो फ़ोन नंबर टाइप करना है जिस फ़ोन नंबर या फिर ईमेल एड्रेस से आपने फेसबुक आईडी बनाया था। तो बेसिकली मैं अपना ईमेल आईडी से मतलब अकाउंट क्रिएट किया था तो मैं वो डालूंगा। आप फ़ोन नंबर भी डाल सकते हैं, मतलब ये कोई ऐसा नहीं है कि आपका इधर पासवर्ड मिल जाएगा। इसमें आपको सिंपल सा अपना जो प्रोफाइल है प्रोफाइल को सर्च करके निकालना है, ठीक है। तो मैं अपना फ़ोन नंबर या फिर ईमेल आईडी डालकर सर्च कर लेता हूँ अपने प्रोफाइल को, आप भी सर्च कर लीजिएगा। सर्च करने के बाद आपके सामने कुछ इस टाइप से आ जाएगा, ठीक है। और नीचे आपको इधर बता रहा है कि कॉन्फर्म है, ये आपका अकाउंट है। अगर आपका यही अकाउंट है तो आपके सामने कुछ इस टाइप से प्रोफाइल फ़ोटो, आपका नेम भी शो करेगा। और नीचे आप देख सकते हैं कुछ इस टाइप से ऑप्शन शो करेगा कि आपका जो है एक ईमेल आईडी और आपका जो फ़ोन नंबर का जो लास्ट टू डिजिट है वो आपको शो करेगा, जिससे आपको पहचान होगा कि आपने जो फ़ोन नंबर फेसबुक में यूज किया है वो फ़ोन नंबर यही है, ठीक है। तो अगर आपका ये ईमेल ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर आपका है, प्रोफाइल आपका है, तो आपको सिंपल सा इस जगह से कंटिन्यू करना है, ठीक है। अगर आपका फ़ोन नंबर भी है और आप कोई ओटीपी मतलब कोड चाहते हैं, एक कोड भेजा जाएगा फेसबुक की तरफ से और वो कोड आप फ़ोन नंबर में चाहते हैं तो आपको फ़ोन नंबर सिलेक्ट करना है। अगर आप ईमेल आईडी में चाहते हैं तो आपको ईमेल आईडी मतलब सिलेक्ट करना है, ठीक है। तो मैं ईमेल आईडी चूज कर लेता हूँ, आप फ़ोन नंबर भी चूज कर सकते हैं, ठीक है। तो उसके बाद आपको कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाइप से एक ऑप्शन आएगा कि ये जो ईमेल आईडी है आपका ईमेल आईडी या फिर आपने जो फ़ोन नंबर चूज किया था वो फ़ोन नंबर इस जगह शो कर जाएगा। ईमेल या फिर फ़ोन कोई भी एक आपने सिलेक्ट किया था तो वो शो करेगा। तो उसमें एक एक कोड जाए भेजा गया है, जिसको आप ओटीपी भी कह सकते हैं, वन टाइम password. तो वो कोड दोस्तों आपको इस बॉक्स में डालना है। तो मैं वो कोड डाल देता हूँ, उसके बाद कंटिन्यू बटन पर आपको क्लिक कर देना है। तो मुझे मेरा कोड मिल गया है तो मैं कोड को डाल दिया है। अगर आपको कोड नहीं मिला है, ठीक है, तो आप did not get a code पर क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है, तो आपका कोड मिल जाएगा। तो सिंपल सा आप कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर दीजिएगा। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते ही आपके सामने एक नया ऑप्शन खुल जाएगा। इधर दोस्तों आपको एक न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के लिए बोलेगा, ठीक है, तो आपको इस जगह एक न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लेना है। तो मैं इस जगह से न्यू पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ। तो न्यू पासवर्ड क्रिएट करने के बाद दोस्तों आपको इस जगह से कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक न्यू पेज खुलेगा। तो दोस्तों न्यू पेज खुलने के बाद आप देख सकते हैं इस टाइप से पासवर्ड चेंज का आपको मैसेज देखने को मिल जाएगा। आप इधर से दोस्तों स्टे लॉग्ड इन कर सकते हैं या फिर आप लॉग आउट करके फिर से लॉग इन कर सकते हैं। तो मैं इस ऑप्शन को चूज करके कंटिन्यू बटन पर क्लिक कर देता हूँ। कंटिन्यू बटन पर क्लिक करते ही आप देख सकते हैं मेरा फेसबुक दोस्तों लॉगिन हो चुका है कुछ इस टाइप से, ठीक है। तो दोस्तों बहुत ही आसान था, आपने देख लिया कि कैसे हमने फेसबुक को लॉगिन कर लिया है और मैं अपने पासवर्ड को भी चेंज कर लिया है। तो अगर आपको इस टाइप से अगर आपका पासवर्ड खो जाता है तो आप इजी तरीके से अपने पासवर्ड को दोस्तों आप पता लगा सकते हैं, recover कर सकते हैं। अगर आपका हैक भी हो गया है तो आप सेम प्रोसेस को फॉलो करके चेक कर सकते हैं। तो जो बंदा हैक कर लेता है आपके अकाउंट को, उस बंदे ने क्या करता है, आपका email ID phone number change कर देता है। अगर उसने phone number email ID change नहीं किया है तो आप इस तरीके को फॉलो करके अपना पासवर्ड को recover कर सकते हैं, अपने अकाउंट को दोबारा वापस ला सकते हैं। और एक तरीका हम आपको बता देते हैं, अगर आपको कोई भी आपका पासवर्ड आपके ब्राउज़र में सेव है, आपके मोबाइल ब्राउज़र में या फिर कंप्यूटर ब्राउज़र में, तब दोस्तों आपको वो पासवर्ड अगर देखना है तो आप कैसे दे सक, देख सकते हैं, मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मान लीजिए आपका पासवर्ड कुछ इस टाइप से है, ठीक है, आप डॉट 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 नाम का एक पासवर्ड है, आपने सेव किया है, जैसे कि मैंने सेव किया है, आपका यूज़र नेम ऊपर शो करेगा और नीचे आपका पासवर्ड कुछ इस टाइप से शो कर रहा है और आपको जानना है कि ये पासवर्ड क्या है, ठीक है, आपको पासवर्ड याद नहीं है लेकिन इस जगह सेव है, आपको ये सेव पासवर्ड देखना है। इस जगह तो कोई बटन नहीं है, शो बटन नहीं है कि आप जिस पर क्लिक करके ऑटोमेटिकली अपना पासवर्ड कौन सा है आप देख सकते हैं, ऐसा कोई बटन नहीं है। अगर आपको ये पासवर्ड देखना है तो आपको कुछ नहीं करना है, आपको इसके ऊपर राइट क्लिक करना है, ठीक है, और आपको नीचे ये जो है दोस्तों इस पर क्लिक कर देना है, इंस्पेक्टर नाम का एक बटन है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद दोस्तों ऊपर आपको इनपुट टाइप बॉक्स मिलेगा, इस जगह आपको पासवर्ड लिखा होगा, इस पासवर्ड को आपको डबल क्लिक करेंगे तो ये इस टाइप से सिलेक्ट हो जाएगा, ठीक है, या फिर आपको सिलेक्ट करना है इस, इस इसको, ठीक है, तो इसको सिलेक्ट करने के बाद इस जगह आपको लिखना है T E X T text, ठीक है, उसके बाद किसी भी ब्लैंक जगह पर इसको छोड़ देना है। अब दोस्तों इसको आप क्लोज कर देंगे।
क्लोज करते ही आप देख सकते हैं आपको अपना password इस जगह देखने को मिल रहा है। इधर डॉट डॉट था, अब दोस्तों आपका password देखने को मिल रहा है। तो इस टाइप से भी अगर आपका कोई सेव password है और आप password भूल चुके हैं तो इस टाइप से आप password को देख सकते हैं और नोट करके रख सकते हैं। तो दोस्तों यही था कुछ ट्रिक password पता करने का फेसबुक का। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल क्लिक कर दीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही, thanks.